अभी अंधेरी रात है, अभी अंधेरी रात है तो कल सवेरा भी आएगा। अभी अंधेरी रात है तो कल सवेरा भी आएगा। तू मेहनत करते रहा, तू मेहनत करते रहा, एक दिन तेरी सफलता का सवेरा भी आएगा। ठीक है, तो इन्हीं लाइंस के साथ स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी बाल विकास की क्लास में। ठीक है, तो शुरू करें। हम लोगों ने दो प्रकार पढ़ लिए थे, आज की क्लास में हम लोगों को शुरू करना है सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षणों के साथ। तो सब लोग हेडिंग बना लीजिएगा, सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे अपना सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। ठीक है, हेडिंग बना लो बेटा, सामूहिक सामूहिक शाब्दिक सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण, सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। अच्छा, अब एक चीज सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण से आपको एक चीज तो समझ में आई गई, क्या? इसके नाम से या फिर पहली वाली वीडियो जिसने देखा होगा उसको नाम पढ़ने की भी जरूरत नहीं होगी। सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण क्या होता है? सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण जब कुछ लोगों को, कुछ लोगों को समूह में बुलाया जाए, जब कुछ लोगों को समूह में बुलाया जाए और फिर उनका परीक्षण किया जाए तो कौन सा परीक्षण होता है? सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। जब कुछ लोगों को समूह में बुलाया जाए, जब कुछ लोगों को समूह में बुलाया जाए और उनके बुद्धि का परीक्षण किया जाए तो क्या होता है? सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। ठीक है, क्या होता है? सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। तो इसमें आपके अलग-अलग परीक्षण हैं, उन परीक्षणों में हमको दो परीक्षण देखने हैं जो कि बहुत आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो कौन-कौन से हैं वो परीक्षण, चलिए देखना है हम लोगों को। एक सेकेंड, थोड़ा सा सब लोग क्लास को शेयर लाइक वाइक कर दो भैया, कुछ तो इतनी मेहनत हो रही है, आपको सब कुछ फ्री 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 मिल रहा है यहाँ पे, तो कम से कम आपका भी तो कुछ काम है, कम से कम थोड़ा सा आपको क्लास को शेयर तो करना ही चाहिए। तो सब लोग थोड़ा सा क्लास को शेयर कर दो, नहीं तो कौन पढ़ाता आजकल के जमाने में, कहाँ इतनी भलाई रखी है बताओ कि सब कुछ फ्री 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 पढ़ रहे हो, फ्री फ्री फ्री, और फिर भी नहीं पढ़ रहे हो, हैं? चलो एक सेकेंड बस, फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे आर्मी अल्फा टेस्ट और पढ़ेंगे सेना का सामान्य वर्गीकरण परीक्षण। क्या पढ़ेंगे? सेना का सामान्य वर्गीकरण परीक्षण। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग अपनी आज की क्लास। और पहला हम लोग क्या पढ़ेंगे? आर्मी अल्फा टेस्ट। अच्छा, आर्मी अल्फा टेस्ट से कुछ समझ में आया? नहीं आया? आया हो तो बताओ। आर्मी अल्फा टेस्ट से एक चीज तो समझ में आई गया होगा कि इसमें आर्मी का नाम है, तो यानी कि यह टेस्ट किसके लिए बनाया गया था? आर्मी के लिए बनाया गया था। तो यह जो टेस्ट है इसको बनाया किसने? सबसे पहली बात तो यहीं पे आके फंस गई, तो उसको बनाया था ओटिस, ओटिस एवं ओटिस एवं यार्कस ब्रदर, ये दो लोग थे, ओटिस एवं यार्कस, इन लोगों ने बनाया था आर्मी अल्फा टेस्ट। ओटिस एवं यार्कस ने बनाया था, ओटिस एवं यार्कस ने बनाया था आर्मी अल्फा टेस्ट, ठीक है, ओटिस एवं यार्कस ने। फिर कब बनाया ये इंपॉर्टेंट है, तो इसे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, इसे, इसे प्रथम विश्व युद्ध, इसे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, इसे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सेना में, इसे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सेना में उच्च अधिकारियों, उच्च अधिकारियों, उच्च अधिकारियों की भर्ती के लिए, उच्च अधिकारियों की भर्ती के लिए, के लिए बनाया गया। सेना में उच्च अधिकारियों की भर्ती के लिए बनाया गया। अब आपको समझ में आ गया कि इस टेस्ट को कब बनाया गया। इसे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सेना में उच्च अधिकारियों की भर्ती के लिए बनाया गया था, ठीक है। इस टेस्ट के लिए क्या जरूरी था कि इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए अंग्रेजी, इसके लिए अंग्रेजी भाषा, इसके लिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान, इसके लिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान जरूरी था। भाई अब अमेरिका था, अमेरिका में बनाया गया था और वहां आपको आर्मी में भर्ती होना है तो सब लोग इंग्लिश बोलेंगे, सारे काम धाम अंग्रेजी में होंगे, तो इसके लिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान जरूरी था, ठीक है। तो इस परीक्षा में कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते थे वो देखना है। तो इस परीक्षण में, इस परीक्षण में मैथ्स यानी कि गणित, रीजनिंग, मैथ्स, रीजनिंग और निर्णय लेने संबंधी प्रश्न पूछे जाते थे और और डिसीजन टेकिंग यानी कि निर्णय लेने संबंधी और निर्णय लेने संबंधी और निर्णय लेने संबंधी प्रश्न पूछे जाते थे और निर्णय लेने संबंधी प्रश्न पूछे जाते पूछे जाते थे और निर्णय लेने संबंधी प्रश्न पूछे जाते थे। तो ये रहा आपका आर्मी अल्फा टेस्ट का कंप्लीट पॉइंट्स। कब बना, किसने, पहली पहली बात, सॉरी इसको यहां ये किसने बनाया, इस, ये है तो आर्मी अल्फा टेस्ट किसने बनाया, ओटिस एवं यार्कस ने। कब बनाया, इसे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सेना में उच्च अधिकारियों की भर्ती के लिए बनाया गया। इसके लिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना जरूरी था। इस परीक्षण में मैथ्स, रीजनिंग और निर्णय लेने संबंधी प्रश्न पूछे जाते थे और निर्णय लेने संबंधी प्रश्न पूछे जाते थे। दूसरा जो हमको पढ़ना है वो है सेना का सामान्य वर्गीकरण परीक्षण। क्या है दूसरा, सेना सामान्य, सेना सामान्य वर्गीकरण, सेना सामान्य वर्गीकरण परीक्षण, सेना सामान्य वर्गीकरण परीक्षण कब बना, तो ये बना 1940 में। किसने बनाया, तो इसे बनाया था अंग्रेजी नौसेना ने, मतलब जो अंग्रेजी नौसेना यानी कि नेवी ने। इसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं वो भी जान लो, आर्मी, सामान्य का मतलब जनरल, वर्गीकरण का क्लासिफिकेशन एजीसीटी बोलते हैं, आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट। कब बना, 1940 में जन बना। कब, 1940 में आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट। यह परीक्षण अमेरिकी नौसेना द्वारा अमेरिकी नौसेना द्वारा बनाया गया था, अपने कर्मचारियों को भर्ती करने के लिए बनाया गया था। ठीक है, तो आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट यह परीक्षण अमेरिकी नौसेना द्वारा, अमेरिकी नौसेना, अमेरिकी नौसेना द्वारा अपने कर्मचारियों, अपने कर्मचारियों को वर्गीकरण करने के लिए, वर्गीकरण मतलब कौन किस काम के लायक है, ये भर्ती करने के लिए, इन सभी कामों के लिए इसको बनाया गया था। अमेरिकी नौसेना द्वारा वर्गीकरण करने के लिए, वर्गीकरण करने के लिए बनाया गया। खास बात यह थी कि इस परीक्षण में कुछ भी अलग नहीं था, ये बनाया किसी और ने था, लेकिन ये काफी हद तक यह परीक्षण, यह परीक्षण काफी हद तक, यह परीक्षण काफी हद तक आर्मी अल्फा टेस्ट जैसा था, आर्मी अल्फा टेस्ट जैसा था। यह परीक्षण भी काफी हद तक आर्मी अल्फा टेस्ट जैसा ही था। तो देखना है यह परीक्षण किसने बनाया, तो यह परीक्षण कब बना, सबसे पहली बात 1940 में। किसने बनाया, तो अमेरिकी नौसेना द्वारा अपने कर्मचारियों के वर्गीकरण के लिए बनाया गया था और यह परीक्षण काफी हद तक आर्मी अल्फा टेस्ट जैसा ही था। ठीक है, तो कुछ भी अलग नहीं था, बहुत ही आसान आसान से सामूहिक शाब्दिक परीक्षण में दो परीक्षण मैंने आपको बता दिए हैं, काफी आसान आसान से ये परीक्षण है, कुछ भी अलग नहीं है। इसके बाद हम लोग को बात करनी है सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण की। सामूहिक, सामूहिक आशाब्दिक मतलब जब समूह में अनपढ़ लोगों को बुला के परीक्षण किया जाए तो क्या होता है, सामूहिक आशाब्दिक परीक्षण, सामूहिक आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। ठीक है, अब सामूहिक आ, सामूहिक करना है, आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण करना है, तो कैसे होता है सामूहिक आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण? तो सबसे पहली बात, इसमें हमको पढ़ना कौन कौन सा टेस्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। लिस्ट जरूर याद रखिएगा कि इधर के टेस्ट उधर, उधर के टेस्ट इधर ना करिएगा। जब सामूहिक आशाब्दिक बुद्धि परीक्षणों की हम लोग बात करते हैं तो यहां पे जो पहला टेस्ट हम लोग को पढ़ना है वो है आर्मी, इसका नाम भी आपने जरूर सुना होगा, आर्मी बीटा टेस्ट। वहां क्या था, आर्मी अल्फा टेस्ट, यहां क्या है, आर्मी अल्फा टेस्ट। किसने बनाया आर्मी अल्फा टेस्ट? तो इसको बनाया ओटिस, वही एंड यार्कस, वही जिन्होंने उसको बनाया था उन्होंने ही इसको भी बनाया, ओटिस एवं यार्कस ने। तो ये चीज याद रखिएगा कि सामूहिक शाब्दिक में आर्मी अल्फा टेस्ट, सामूहिक आशाब्दिक में आर्मी बीटा टेस्ट बनाया दोनों किस, को किसने, तो बनाया दोनों को ओटिस एवं यर्कस ने। यह परीक्षण, यह परीक्षण सेना में यह परीक्षण सेना में ओटिस एवं यार्कस ने बनाया और यह परीक्षण सेना में सैनिकों की, वहां क्या था, उच्च अधिकारियों, यहां पे जो बॉर्डर पे जाके लड़ेंगे, यह परीक्षण सेना में सैनिकों की भर्ती के लिए बनाया गया। सैनिकों की भर्ती के लिए, सैनिकों की भर्ती के लिए बनाया गया, सेना में सैनिकों की भर्ती के लिए बनाया गया। यह परीक्षण सेना में सैनिकों की भर्ती के लिए बनाया गया, ठीक है, आर्मी बीटा टेस्ट। अब यहां से सैनिक भर्ती होते तो, तो एक चीज और हुई, वहां पे अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना बहुत जरूरी था। यहां क्या होगा, इसके लिए, इसके लिए अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश का ज्ञान होना, इंग्लिश का ज्ञान होना जरूरी, जरूरी नहीं था। इसके लिए इंग्लिश भाषा का ज्ञान होना बिल्कुल भी जरूरी नहीं था। इसके लिए अंग्रेजी का ज्ञान होना जरूरी नहीं था। क्या चीजें यहां पे पूछते थे, यहां पे या इसमें गणना मतलब गिनती आनी चाहिए। अब भाई आपके पास कितनी गोलियां बची हैं ये तो आपको पता होना चाहिए ना, कि गोली गिन के भी ना बता तो पता चला वहां से कमांडर पूछ रहा है बेटा और गोली चाहिए, कितनी गोलियां बची है तुम्हारे पास। अब तुम कह रहे हैं है तो अभी ठीक ठाक, अरे दस है बारह है, वो सिचुएशन देख के अपने हिसाब से गोली देगा ना। तो गणना आपको आना चाहिए, समानता करनी आनी चाहिए, कोई लुप्त आकृति, इसमें गणना, समानता, लुप्त आकृति, मतलब जो आप देख के बता सको बस उन्हीं चीजों का परीक्षण। इसमें गणना, समानता, लुप्त आकृति प्रकार के प्रश्न थे, प्रकार के प्रश्न, इसमें गणना, लुप्त आकृति, गणना, समानता एवं लुप्त आकृति आदि प्रकार के प्रश्न पूछे जाते थे। इस परीक्षण के द्वारा लगभग 20 लाख सैनिकों की भर्ती हुई थी। ये बहुत सोच लो कि कितना बड़ा सामूहिक परीक्षण था ये। इस परीक्षण द्वारा, इस परीक्षण द्वारा लगभग 20 लाख या 2 मिलियन, 20 लाख सैनिकों की भर्ती हुई। इस परीक्षण द्वारा लगभग 20 लाख सैनिकों की भर्ती हुई।
इस परीक्षण द्वारा लगभग 20 लाख सैनिकों की भर्ती हुई थी। तो ये सारी बातें हो गई आपकी आर्मी बीटा टेस्ट के बारे में, ठीक है। बनाया किसने, तो आपको मैंने पहले ही बता दिया, ओटिस एवं यार्कस ने बनाया। यह परीक्षण सेना में सैनिकों की भर्ती के लिए बनाया गया। इसके लिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना जरूरी नहीं था। इसमें गणना, समानता और लुप्त आकृति आदि के प्रकार के प्रश्न थे। इस परीक्षण द्वारा लगभग 20 लाख सैनिकों की भर्ती हुई थी। इसके बाद हम लोग को पढ़ना है एक और परीक्षण। चलिए नेक्स्ट परीक्षण पे हम लोग चलते हैं अपने, जो कि आपका सामूहिक आशाब्दिक कैटेगरी में ही आएगा। क्या है वो परीक्षण? शिकागो, शिकागो आशाब्दिक, आशाब्दिक, शिकागो आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, शिकागो आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण किसने बनाया, कब बनाया? तो उन्नीस में यह बनाया गया था। किसने बनाया? बाई ब्राउन, क्या नाम था मनोवैज्ञानिकों का? ब्राउन, स्टीन और रोरर। ये तीन लोग थे जिन्होंने इसको मिलके बनाया, ब्राउन, स्टीन और रोरर। ब्राउन, स्टीन और रोरर ने मिलके उन्नीस में बनाया था शिकागो का आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, ठीक है। अब क्या था ये, किसके लिए बनाया गया था? तो ये जो परीक्षण था, यह परीक्षण छह वर्ष के ऊपर के बच्चों के लिए बनाया गया। यह परीक्षण छह वर्ष से ऊपर के लिए, ऊपर के से ऊपर के बालकों के लिए था। यह परीक्षण छह वर्ष से ऊपर के बालकों के लिए, यह परीक्षण छह वर्ष से ऊपर के बालकों के लिए था, पहली बात। दूसरी बात कौन सी रहेगी आपकी? दूसरी बात यह रहेगी कि यह परीक्षण, यह परीक्षण पहले मूक एवं बधिर, जो लोग बोल और सुन नहीं पाते हैं उनको बोलते हैं मूक एवं बधिर। तो यह परीक्षण मूक एवं बधिर लोगों के लिए, मूक एवं बधिर लोगों के लिए, मूक एवं बधिर लोगों के लिए पहले बनाया गया था, पहले बनाया गया था। बाद में यह बाद में यह सभी के लिए प्रयोग में लाया गया। बाद में यह सभी के लिए, बाद में यह सभी के लिए प्रयोग में लाया गया। बाद में यह सभी के लिए प्रयोग में लाया गया। ठीक है, चलिए, तो समझ में आ गई इतनी बातें कि यह परीक्षण छह वर्ष से ऊपर के बालकों के लिए था। यह परीक्षण पहले मूक एवं बधिर लोगों के लिए बनाया गया था, के लिए पहले बनाया गया था, बाद में यह सभी के लिए प्रयोग में लाया गया। इसमें चित्रपूर्ति प्रकार के प्रश्न थे। इसमें चित्रपूर्ति मतलब कंप्लीट द पिक्चर, इसमें चित्रपूर्ति प्रकार के, इसमें चित्रपूर्ति प्रकार के प्रश्न थे। इसमें चित्रपूर्ति प्रकार के प्रश्न आते थे। ठीक है, चलिए, तो ये हो गया बेटा आपके सभी परीक्षण। आपका ये लास्ट था, क्या था आपका ये सा, सामूहिक आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। यहां पे हम लोगों ने दो परीक्षण पढ़े, पहला पढ़ा आर्मी बीटा टेस्ट और दूसरा आपके सामने है शिकागो आशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। इसके बाद हम लोग थोड़े से की पॉइंट्स हैं उनको नोट कर लेते हैं जो आपके एग्जाम में जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखो बुद्धि, अभी मैंने आपको बताया था कि बैटरी क्या होती है, अभी आपको पिछले ही क्लास में बताया था जब भाटिया बैटरी टेस्ट में मैंने पढ़ाया था तो आपको बताया था कि बैटरी क्या होती है। तो भाटिया जो बैटरी थी, भाटिया बैटरी टेस्ट, उसको बनाया था चंद्रमोहन भाटिया ने। लेकिन बुद्धि का पहला अध्ययन या बुद्धि की पहली बैटरी किसने बनाई थी, तो बुद्धि की का पहला अध्ययन गाल्टन ने किया था। इसको लिख लेना है, बुद्धि का पहला अध्ययन, बुद्धि का पहला अध्ययन गाल्टन ने किया। बुद्धि का पहला अध्ययन गाल्टन ने किया। किसने? बुद्धि का पहला अध्ययन गाल्टन ने किया तथा बुद्धि की तथा बुद्धि की तथा बुद्धि की पहली बैटरी तथा बुद्धि की पहली बैटरी भी तथा बुद्धि की पहली बैटरी भी गाल्टन ने बनाई। बुद्धि की पहली बैटरी भी गाल्टन ने बनाई। ठीक है, बुद्धि की पहली बैटरी भी किसने बनाई? गाल्टन ने बनाई। क्लियर? बुद्धि का पहला मान्य बुद्धि परीक्षण, बुद्धि का पहला मान्य बुद्धि परीक्षण, बुद्धि का पहला मान्य बुद्धि परीक्षण, मान्य बुद्धि परीक्षण 1905 में बीने साइमन ने बनाया। बीने साइमन, बीने साइमन ने बनाया। बुद्धि का पहला मान्य बुद्धि परीक्षण 1905 में बीने और साइमन ने बनाया। ठीक है, दुनिया में पहली बार बुद्धि का मापन टर्मन ने किया, क्योंकि उसके पहले क्या आया था इनके में, बीने साइमन वाले में क्या आया था याद है? मानसिक आयु। दुनिया में पहली बार, दुनिया में पहली बार बुद्धि का मापन, दुनिया में पहली बार बुद्धि का मापन टर्मन ने किया। किसने? दुनिया में पहली बार बुद्धि का मापन टर्मो ने, टर्मन ने किया। बुद्धि का सूत्र, बुद्धि का सूत्र स्टर्न ने दिया। किसने? स्टर्न ने। और उसमें 100 का गुणा किसने किया था? टर्मन ने। याद है ना, उसमें 100 का गुणा किसने किया था? टर्मन ने किया था। बीने साइमन जो बुद्धि परीक्षण है आपका, बीने साइमन बुद्धि परीक्षण, बीने साइमन बुद्धि परीक्षण का भारतीय प्रारूप का, अब अमेरिका वाला जैसे था ना वैसे ही भारतीय प्रारूप का भारतीय प्रारूप 1922 में, 1922 में जैसे अमेरिका वाला किसने बनाया था? स्टैनफोर्ड, स्टैनफोर्ड बीने साइमन बुद्धि परीक्षण, भाई वो अमेरिकन प्रारूप था। उसी तरह से भारतीय प्रारूप, भारतीय प्रारूप 1922 में सी एच राइस ने बनाया, सी एच राइस ने बनाया। बीने साइमन बुद्धि परीक्षण का भारतीय प्रारूप किसने बनाया? सी एच राइस ने बनाया। इसी के बाद एक टेस्ट है draw a man test, draw ए मैन, ये भी बुद्धि का एक परीक्षण है। Draw a man test, draw a man test किसने बनाया? ड्रॉ ए मैन टेस्ट किसने बनाया? तो इसको बनाया Florence, draw a man test Florence Goodenough ने बनाया, फ्लोरेंस गुड एनफ ने बनाया। ड्रॉ ए मैन टेस्ट किसने बनाया? फ्लोरेंस गुड एनफ ने बनाया। इसी के साथ एक चीज आपका एक और टेस्ट है जो कि आता है आ, जिसको हम लोग बोलते हैं W A I S, Wechsler वयस्क बुद्धि मापनी, वेस्लर एडल्ट इंटेलिजेंस स्केल। ये जो बड़े लोग होते थे, मतलब जो उम्र में बड़े होते थे, उनके आ, उनकी बुद्धि नापने के लिए बनाया जाता था, बनाया गया था, ठीक है। तो वयस्कों के लिए, वयस्क के लिए, वयस्क के लिए Wechsler adult intelligence, Wechsler adult intelligence scale, Wechsler adult intelligence scale, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं डब्ल्यू ए आई एस। वयस्क के लिए Wechsler intelligence scale David Wechsler, David Wechsler, David Wechsler ने बनाया, डेविड वेस्लर ने बनाया, जो 10 से, जो 10 से 60, एक सेकंड इसको हटा देते हैं ना, जो 10 से 60, जो 10 से 60 वर्ष के लोगों के लिए था, मतलब 10 से 60 वर्ष के लोगों की बुद्धि नापता था। 10 से 60 वर्ष के लोगों की बुद्धि, 10 से 60 वर्ष के लोगों के की बुद्धि मापन के लिए, बुद्धि मापन के लिए 10 से 60 वर्ष के लोगों के बुद्धि मापन के लिए था। इसमें शुरुआत में 11 टेस्ट थे, कुल शाब्दिक और अशाब्दिक दोनों टेस्ट थे इसमें। इसमें शुरुआत में इस डेविड इंटेलिजेंस जो वेस पढ़ रहे हो आप, इसमें इसमें शुरुआत में 11 टेस्ट थे, इसमें शुरुआत में 11 टेस्ट थे, ठीक है। इसमें शुरुआत में कुल मिलाकर सात शाब्दिक, इसमें शुरुआत में 11 टेस्ट थे, बाद में इसमें संशोधन हुआ और अब इसमें कुल 14 टेस्ट हैं। अब इसमें सात शाब्दिक, सात शाब्दिक और सात आशाब्दिक, सात शाब्दिक और सात आशाब्दिक टेस्ट हैं। इसमें सात शाब्दिक और सात आशाब्दिक टेस्ट हैं। इसमें सात शाब्दिक और सात आशाब्दिक टेस्ट हैं। तो ये सारी बातें हो गई आपकी। एक और टेस्ट मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये टेस्ट किसके लिए है? तो ये टेस्ट है बड़ों के लिए बनाया गया था, जिसका नाम था Wechsler adult intelligence scale WAIS, जिसे बनाया किसने? तो इसको बनाया था डेविड वेस ने, जो कि 10 से 60 वर्ष के लोगों की बुद्धि मापन के लिए जिम्मेदार था। इसमें शुरुआत में 11 टेस्ट थे, अब इसमें 7 शाब्दिक और 7 आशाब्दिक टेस्ट हैं। हाँ, ये की पॉइंट्स थी आपकी। बुद्धि का पहला अध्ययन गाल्टन ने किया तथा बुद्धि की पहली बैटरी भी गाल्टन ने बनाई। बुद्धि का पहला मान्य बुद्धि परीक्षण 1905 में बीने साइमन ने बताया। यहाँ जो भी पॉइंट्स है मैंने एज अ की पॉइंट लिख दिया है, लेकिन ये सारी बातें मैं आपको क्लास में बता चुका हूं। बीने साइमन बुद्धि परीक्षण का भारतीय प्रारूप 1922 में सी एच राइस ने बनाया। Draw a man test Florence Goodenough ने बनाया। तो इससे ज्यादा आपकी बुद्धि में आपसे कुछ भी नहीं पूछेगा। इसको बस धुआंधार तरीके से एक नोट्स बना के और फिर पढ़ लेना। हाथ जोड़ के मेरी रिक्वेस्ट है कि इसको एक नोट्स बना के बेहतरीन तरीके से फिर पढ़ लेना, इससे ज्यादा बुद्धि में आपसे बाहर इससे कुछ भी नहीं पूछेगा। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं तक रखते हैं, मिलेंगे हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में इसके बाद एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।